Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में हम जानेंगे बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम, नाक बंद होना, नाक से पानी आना, घर घर की आवाज़ आना, सोते समय बच्चों को घर घर की आवाज़ आने लगता है तो उससे हम कैसे छुटकारा दिलाएं, क्या घरेलू उपाय आजमाएं ताकि बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम, घर घर की आवाज़ आना से छुटकारा दिला सके। तो इस वीडियो में इस टॉपिक पर बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सर्दियों में बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम होना आम बा-, बात हो जाता है और हम परेशान हो जाते हैं क्योंकि बच्चों को ज़्यादा दवा नहीं दे सकते हैं। तो कुछ ऐसा घरेलू टिप्स आजमाएं जिससे बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम को तुरंत ठीक किया जा सकता है, उससे राहत पहुँचाया जा सकता है। तो आपको लेना है यहाँ पर हींग। फ्रेंड्स, हींग की मात्रा ज़्यादा नहीं लेनी है, चुटकी भर हींग लेना है। उसके बाद इसमें आपको ऐड करना है लहसुन। लहसुन आप पाँच से छः कलियाँ ले, उसका छिलके को हटा दे और उससे पाँच से छः कलियाँ आप लहसुन का रखें। उसके बाद इसमें आपको ऐड करना है जो है अजवाइन। अजवाइन आपको अपने पोटली बनाना है तो उस अनुसार आप ऐड कर सकते हैं जितना का आपको पोटली बनाना है। इन तीनों को एक कढ़ाई या तवे में अच्छी तरह से गर्म कर ले। उसके बाद इसे आप हल्का गुनगुना तक ठंडा कर ले। उसके बाद एक कॉटन के कपड़े लेकर उससे आप पोटली बनाना है और उस पोटली से बच्चों को सीने, तलवे और हाथ के पंजे पे अप्लाई करके सिकाई करें। ध्यान रखना है कि पोटली गर्म ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आप अपने हाथ से पहले देख लें। फ्रेंड्स, इससे सर्दी, खांसी, जुकाम, घर घर की आवाज़ आने में काफ़ी राहत मिलता है, बहुत जल्दी आराम हो जाता है। उसके बाद आप बच्चों को अप्लाई कर सकते हैं। लहसुन का आप तेल बना सकते हैं सरसों तेल में, या उसमें हींग भी ऐड करके बच्चों को मसाज कर सकते हैं। हाथ के पैर, हाथ पैर के तलवे और सीने पे अप्लाई करके अच्छी तरह से बच्चों को मसाज करें, ये भी काफ़ी अच्छा होता है। सर्दियों में तो पूरी सर्दी बच्चों को मसाज करना काफ़ी ज़रूरी होता है। इससे सर्दी, खांसी, जुकाम यदि बच्चों को हो गया है तो बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट बार है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में। Thanks.